नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। काफ़ी टाइम बाद नया अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोजेक्ट आ रहा है दोस्तों, और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इस upcoming affordable housing project की लोकेशन के बारे में। इस प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग मैं दो वीडियो बनाऊंगा। ये वीडियो में मैं जिक्र करूंगा कि आपकी लोकेशन क्या है, किस हिसाब से ये प्रोजेक्ट है, आसपास क्या है, क्या कनेक्टिविटी है। क्योंकि हम जब कोई प्रॉपर्टी खरीदने जाते हैं तो हम सबसे पहले अपनी लोकेशन को सिलेक्ट करते हैं, उसके बाद हम प्रॉपर्टी को सिलेक्ट करते हैं। मान लीजिए हमने पहले प्रॉपर्टी सेलेक्ट कर ली और फिर उसके बाद हम लोकेशन देखने गए और लोकेशन समझ नहीं आई, तो आपकी जो मेहनत है वो सारी ख़राब हो जाती है। हम एक प्रोसेस से इस प्रोजेक्ट को सर्च करते हैं कि क्या ये प्रोजेक्ट आपकी रिक्वायरमेंट में आ रहा है और आपकी नीड किस हिसाब से है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको समझाने वाला हूँ लोकेशन, और वो भी डिजिटल तरीके से, क्योंकि आपने एक्चुअल साइट तो वैसे देख ली होगी क्योंकि यूट्यूब के ऊपर वीडियो थी, लेकिन हम जानेंगे एक डिजिटल तरीके से, क्योंकि डिजिटल तरीके से आप बहुत सारी चीज़ें देख सकते हैं आसपास की, और एक एक्चुअल जा रहे हैं तो वहाँ सिर्फ हम कुछ ही एरिया को देख सकते हैं, राइट। तो आज इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको लोकेशन दिखाऊंगा। नेक्स्ट वीडियो जब बना रहा हूँ ना, उसमें मैं आपको लेआउट दिखाऊंगा और क्या प्रोजेक्ट की डिटेल है, कौन कौन सी साइज है, कितना साइज है, कौन सा साइज अच्छा है, कौन सा बुरा है, और उसमें कुछ मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात भी करने वाला हूँ। और उस प्रोजेक्ट में मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि आपकी जो पेमेंट प्लान है वो कैसे कैसे जाएगी और कितना लोन वगैरह है, वो हम प्रोजेक्ट डिटेल बाद में जानेंगे। तो आज हम जानने वाले हैं इस प्रोजेक्ट की प्रॉपर तरीके से लोकेशन के बारे में। तो आइए डेस्कटॉप पे चलते हैं और वहां पे मैं आपको ये सारी चीजें समझाने की कोशिश करता हूँ। ये है क्लोवर लीफ फ्लाईओवर, आपके इस साइड है द्वारका एक्सप्रेसवे, और अगर हम इधर जाते हैं तो दिल्ली चले जाएंगे, और अगर हम इधर आते हैं तो हम चले जाएंगे जयपुर साइड, और अगर हम इस साइड चलते हैं, ये है एस पी आर रोड, यहाँ से शुरू होता है साउथर्न पेरिफेरल रोड, और ये अगर इस साइड हम आगे चले जाते हैं तो हम पहुंच जाते हैं सोना रोड। तो इस लोकेशन को सभी जानते हैं कि ये वाली जो लोकेशन है ये है क्लोवर लीफ फ्लाईओवर, क्योंकि इसके यहाँ बगल में ही आपका टोल प्लाजा है। ये इस टोल प्लाजा को आप सभी जानते हैं। तो हम लोकेशन को लेके चलते हैं एस पी आर रोड से। ये जो लोकेशन है ये एस पी आर रोड है और यहीं से ये साठ मीटर रोड है, यही कनेक्ट होगा। अभी ये यहाँ तक रनिंग है आपके आगे तक, क्योंकि कुछ पार्ट है वो अभी बनना शुरू हुआ है। यहाँ तक आप जानते हैं, यहाँ पे एम थ्री ने अपनी सेल्स गैलरी बनाए रखी है। ये रोड ऐसे रनिंग है और ये वापस से एन एच एट के अंदर जाके कनेक्ट हो जाता है यहाँ पे टोल से आगे। इस टाइम ज्यादातर लोग इसी पार्ट को यूज कर रहे हैं टोल बचाने के चक्कर में। तो हम चलते हैं राजविक की साइट के ऊपर और आसपास की चीजों को देखने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ से ये रोड है, कुछ पार्ट है ये ब्लैक होने लग गया है यहाँ का पार्ट, और ये कुछ अरावली की जो शाखाएं हैं वो यहाँ पे आके इस रोड को यहाँ पे बंद कर देती हैं। तो अभी गवर्नमेंट ने इसका अप्रूवल दे दिया है कि आप यहाँ से जो ये शाखाएं जितनी भी आ रही है अरावली की, इनको तोड़ के प्रॉपर तरीके से साठ मीटर का जो रोड है उसको बना दीजिए। तो अब ये जल्द ही ये रोड का अप्रूवल आ भी गया है और काम शुरू हो जाएगा, क्योंकि जब तक ये प्रोजेक्ट मिलेगा, क्योंकि प्रोजेक्ट वैसे भी चार साल में मिलने वाला है, तब तक ये चीजें रेडी हो जाएंगी। और ये रोड है यहाँ से एक चौबीस मीटर रोड है जो एन एच एट के ऊपर आके आपके यहाँ पे कनेक्ट हो सकता है। आप यहाँ से भी आ सकते हैं, वैसे यहाँ से भी आप जा सकते हैं। अगर आप एस पी आर रोड से नहीं जाना चाहते, एन एच एट से जाना चाहते हो, तो एक कनेक्टिविटी ये हो गई। दूसरा फिर आगे ये रोड है प्रॉपर रेडी है, ब्लैक पार्ट बनना शुरू हो गया है। तो जैसे ही हम आगे जाते हैं, यहाँ पे सेक्टर उन्यासी के अंदर कुछ सोसाइटियां हैं जो इस टाइम रेडी टू मूव भी हैं, फैमिलियां भी रह रही हैं, एंड यूज भी रह रहा है, रेंट पे भी रह रहे हैं। तो ये जो साठ मीटर रोड है ये आके कनेक्ट हो जाता है इस रोड के ऊपर, नौरंगपुर जोन इस एरिया को बोला जाता है। और ये जो एरिया है ये भी रोड है आपका जो कनेक्ट है आपका एन एच एट, जहाँ पे हम दादी सती चौक के लिए जाते हैं। और इसी रोड के आसपास देखोगे काफी ज्यादा यहाँ पे आपको डेवलपमेंट भी दिख रहेगी, लेकिन अभी ये अंडर डेवलपमेंट एरिया है, ज्यादा कुछ खास नहीं है यहाँ आसपास। यहाँ अभी कुछ इस टाउनशिप है जो रेडी है, लग्जरी टाइप की है। तो हम चलते हैं एक बार प्रोजेक्ट की तरफ। तो यहाँ पे ये मैप्सको का प्रोजेक्ट है माउंट विले, और फिर उसके बाद यहाँ पे ये गोदरेज है, वन जीरो वन है, रेडी टू मूव है। उसके बाद यहाँ पे ये गोदरेज एरिया है। उसके बाद ये वाली जो टाउनशिप है ये सुपरटेक की टाउनशिप है अरावली की। उसके बाद ये इस प्रोजेक्ट को आप जानते हो, ये है आपका बेस्टेक का पार्क व्यू अल्चुरा, ये सेक्टर उन्यासी आ गया। और इसके आगे आता है ये आ, सेक्टर आ, आता है आपका उन्यासी बी। इसके इस एरिया के अंदर, इस लोकेशन के अंदर आपका प्रॉपर तरीके से ये जो एरिया है ये आता है आपका सेक्टर उन्यासी बी का एरिया। और ये जो आप वन देख रहे हैं ये इस टाइप से, ये आपका राजविक का affordable housing project है। ये पूरा चौबीस मीटर रोड के ऊपर आएगा। ये वाला जो पैच आप जो देख रहे हैं ये वाला, ये अफोर्डेबल है। टोटल चार पॉइंट एक नौ एकड़ का ये प्रोजेक्ट है। और इसके जस्ट बैक साइड में कुछ ही दूरी पे ये अरावली की शाखाएं आ जाती है। ये सारी अरावली की शाखाएं हैं यहाँ पे, जहाँ पे सफारी पार्क आना है एक हजार दस हजार एकड़ के अंदर। ये पूरा सफारी पार्क है। आप जो देख रहे हैं ये अरावली की शाखाएं हैं जो काफी एरिया के अंदर फैली हुई है। सोना तक ये अरावली फैली हुई है यहाँ पे। तो ग्रीनरी एरिया है, ग्रीन पैच है। इसके अंदर अगर आप सेल्फ यूज के लिए रहे हैं तो वो बहुत ही अच्छा है। सेल्फ यूज के लिए भी काफी अच्छा एरिया ये आता है। और अगर हम इसकी जैसे कि लोकेशन वगैरह देखना चाहें, क्योंकि आप एक्चुअल तो मेरे हिसाब से देख ही रही हो, अगर एक्चुअल साइट विजिट अगर आपने नहीं की है तो आप एक्चुअल साइट विजिट जरूर करके आए। इस प्रोजेक्ट के चारों तरफ यहाँ ये एम थ्री एम और स्मार्ट वर्ल्ड की लैंड आती है, जहाँ पे लो राइज और हाई राइज अपार्टमेंट आने हैं।
अभी लो राइज का काम शुरू है, इनका बुकिंग वगैरह चल रही है एम थ्री एम की, तो आप उसके ट्राई कर सकते हैं अगर आपका इतना बजट है तो। अगर इस अफोर्डेबल के नियर बाई में यहाँ भी देखेंगे फ्लोर या हाई राइज कुछ भी आ सकता है। अगर इस अफोर्डेबल की एक पॉजिटिव पॉइंट ये है कि आप एक लग्जरी कंसेप्ट के बीच में आ गए हैं और इस प्रोजेक्ट के अंदर आपको स्टील पार्किंग वगैरह सारी चीजें अवेलेबल होंगी। आप प्रॉपर पूरी वीडियो देखना एक बार, वीडियो देखने के बाद ही आप प्रॉपर जो डिटेल नहीं समझ आती उसके बाद कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट डाल सकते हैं, क्योंकि जब तक आप पूरी वीडियो नहीं देखते आप समझ नहीं पाते हो, उससे पहले ही आप कमेंट डाल देते हो। ये यहाँ पे सिग्नेचर ग्लोबल का है प्रोजेक्ट, ये सिग्नेचर आता है यहाँ पे, ये भी जल्दी डिलीवर कर देगा, हो सकता है इस साल एंड या अगले साल तक ये डिलीवर कर दे। ये भी अफोर्डेबल हाउसिंग है। बाकी यहाँ पे ये सारे लग्जरी हैं। एक बौद्ध का प्रोजेक्ट आया था, वो बेस्टेक कल्चुरा के बगल में है, जो ये है ट्रू हैबिटेट सेवेंटी नाइन। तो ये भी एक अफोर्डेबल प्रोजेक्ट है, इसका भी काफ़ी अच्छी लोकेशन है, ये साठ मीटर रोड से कनेक्टिविटी है। स्टार्टिंग में जब ये अफोर्डेबल आया था तो हमने बोला था कि भाई इसके अंदर आप अप्लाई कर लो, ये काफ़ी अच्छा है, तो लेकिन लोगों ने कोई ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखा, तो लोग बोल रहे कि दूर है, ये है, अच्छी नहीं है। लेकिन अब कॉल आते हैं जी बोध के अंदर दे दो, कुछ प्रीमियम दे के ले लेते हैं, तो अब इन्वेंट्री नहीं आती इतनी। तो इस प्रोजेक्ट के अंदर अगर आप इन्वेस्टमेंट करने जाते हो तो आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा इस प्रोजेक्ट के अंदर, क्योंकि यहाँ पे अभी इतना ना एम्प्लॉयमेंट है नहीं और यहाँ पे अपार्टमेंट और अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा है फिलहाल, तो रेंट में आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। आप अगर सेल्फ यूज में जाना चाहते हो तो सेल्फ यूज आप ट्राई कर सकते हो, सेल्फ यूज का आपका थोड़ा अच्छा हो सकता है। एक यहाँ पे ना स्कूल आ रहा है, यहाँ से ना एक स्कूल, ये जो कंस्ट्रक्शन देख रहे हैं ना इसके आसपास ही है, एक स्कूल भी आ रहा है। अब पहले यहाँ पे स्कूल नहीं था, ये रहा ना जूनियर, यहाँ पे ये स्कूल की साइट बनने लग रही है, तो हो सकता है तब तक ये स्कूल भी आ जाए, क्योंकि यहाँ पे कोई मेजर स्कूल थे नहीं इतने खास, तो स्कूल में बहुत दिक्कत होती थी। तो यहाँ पे अल्ट्रा लग्जरी कंसेप्ट है, सारी चीजें हैं। लोकेशन आप देख लेना आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, अगर आपको लोकेशन सूट होती है तभी जाना, क्योंकि ये बीच में सेक्टर अठहत्तर, उन्यासी ये पैच बसते हैं। और ये है national highway Delhi Jaipur highway, N H eight जिसको हम बोलते हैं। तो एन एच एट से इसकी यहाँ से ये कनेक्टिविटी रहेगी, करीब दो ढाई किलोमीटर अंदर पड़ता है ये एन एच एट से, तब जाके इसकी प्रॉपर जो लोकेशन वगैरह है वो आप देख लेना। तो मैं तो दोस्तों यही कहूँगा कि आप सबसे पहले ना लोकेशन देखने जाओ, तो ये रोड भी जल्दी ही बन के रेडी हो जाएगा। आसपास की अगर बात करें तो कोई ज़्यादा यहाँ पे कमर्शियल वगैरह नहीं है। दोस्तों एक ये था हमारा एक छोटा सा प्रयास ताकि आप एक अच्छी इन्वेस्टमेंट, अच्छे लोकेशन को सेलेक्ट कर पाएँ। और अगर आप विजिट नहीं की है तो विजिट करके आओ, जल्दी से देखो कि ये लोकेशन आपके रिक्वायरमेंट के अंदर आ रही है या नहीं आ रही है। वैसे ही मत अप्लाई कर देना, क्योंकि कहीं फिर अप्लाई करने से पहले फिर ये करे कि हम इस प्रॉपर्टी को रखें या ना रखें, तो वो फिर चीज़ें है ना दिक्कत में आती है, आपके आपका ही नुकसान होता है। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम समझने वाले हैं इस प्रोजेक्ट की प्रॉपर डिटेल कि क्या कैसे लेआउट है, क्या क्या है। तो टेलीग्राम चैनल भी जरूर ज्वाइन कर लो, क्योंकि जैसे ये लॉन्च होगा वहीं पे हम नोटिफिकेशन देंगे और वहीं पे ऑलरेडी ये लेआउट है ना शेयर किए हुए हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको जो भी लिंक मिलेगा आपको टेलीग्राम का, तो उसको ज्वाइन कर लो। हो सकता है वहां से लिंक काम ना करे, आपने क्या करना है, टेलीग्राम में जाके जो वहां पे मेंशन होगा नाम वो वहां पे डाल देना है, ऑटोमेटिक ग्रुप का नाम आ जाएगा, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये चीजें समझ आई होंगी। वैसे भी आ, मैंने इस बिल्डर के रिगार्डिंग पहले भी वीडियो बनाई हुई है, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं, एक्चुअल साइट भी दिखा रखी है और आप इस प्रॉपर्टी के बारे में भी समझ पाएंगे कि ये प्रॉपर्टी है क्या। तो दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कर देना दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो वो वीडियो जरूर देखना।